जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर लोधी और आप देखना शुरू कर चुके हैं Free Education YouTube Channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम करंट अफेयर्स के लास्ट सिक्स मंथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में हमने जितने भी क्वेश्चन को ऐड किया है सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। और दोस्तों, सभी क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, एससीओ की पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी किसको घोषित किया गया? दोस्तों, एससीओ की पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी जो है ये वाराणसी के लिए घोषित किया गया है। हम डिटेल की बात करें तो वाराणसी जो है ये शंघाई सहयोग संगठन क्षेत्र का पहला ऐसा शहर होगा जिसे शंघाई सहयोग संगठन की सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी का शीर्षक दिया गया। शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ, ठीक है। तो एससीओ के सदस्य देशों के बीच में लोगों के संपर्क और पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए शंघाई सहयोग संगठन के द्वारा एक नई रोटेटिंग पहल के तहत में इसे 2022-23 के लिए सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी बनाया जाएगा, ठीक है। याद रखना किसके लिए बनाया जाएगा, वाराणसी के लिए। Number second question, PM Modi ने देश के पहले बुलियन एक्सचेंज का उद्घाटन कहां पर किया? दोस्तों, देश के पहले बुलियन एक्सचेंज और इसका उद्घाटन किया है पीएम मोदी जी ने, और इसका उद्घाटन कहां पर किया है? तो गुजरात के गांधीनगर में उद्घाटन किया है। हम डिटेल की बात करें तो पीएम नरेंद्र मोदी ने जुलाई 2022 को देश के पहले बुलियन एक्सचेंज और इसको क्या कहा जाता है तो इंडिया इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज, इसको शॉर्ट में आई आई बी एक्स कहा जाता है, ठीक है। इसका उद्घाटन किया है और इसको गुजरात की राजधानी गांधीनगर में स्थित गिफ्ट सिटी, ठीक है, और गिफ्ट सिटी को क्या कहा जाता है तो गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंस टैंक में स्थापित किया गया। अब दोस्तों ये बुलियन होता क्या है? दोस्तों बुलियन का मतलब होता है उच्च शुद्धता का फिजिकल गोल्ड और सिल्वर, जिसे सिल्लियों या फिर सिक्कों के रूप में रखा जाता है, जैसे कि आप फोटो में भी देख पा रहे होंगे। और दोस्तों यदि आपको इसी प्रकार से डिटेल में जिस प्रकार से हम करंट अफेयर्स पढ़ना पढ़ते हैं, इस करंट अफेयर्स के यदि आपको रिवीजन करना है, ठीक है, बहुत कम समय में आपको करंट अफेयर्स पढ़ना है, तो हमारी करंट अफेयर्स की ई बुक लॉन्च हो गई है पिछले डेढ़ वर्षों की, ठीक है। जैसे कि अभी जितने भी एग्जाम हो रहे हैं तो सभी में पिछले डेढ़ वर्षों का करंट अफेयर्स पूछा जा रहा है। तो हमारी इस ई बुक के अंदर जनवरी 2021 से और अब तक का करंट अफेयर्स आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। पचपन से ज़्यादा टॉपिक होंगे, इन टॉपिक के अलावा चौदह सौ से ज़्यादा डिटेल एमसीक्यू होंगे। यदि हम बात करें कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने रहेंगे डिटेल में, तो टोटल पाँच हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन आपको हमारी इस ई बुक के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे। इसी प्रकार से यदि आपको टॉपिक बाई साइंस पढ़ना है, ठीक है, तो आप हमारी साइंस की ई बुक को बाय कर सकते हैं। इन दोनों ई बुक का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट वन की हम बात करें तो हाल ही में डीआरडीओ ने भारत के पहले बिना पायलट के उड़ने वाले लड़ाकू विमान का सफल परीक्षण कहाँ पर किया है? मैं भारत के पहले बिना पायलट के उड़ने वाले लड़ाकू विमान का परीक्षण किसने किया है? तो डीआरडीओ ने किया है, ठीक है। कहाँ पर इसका परीक्षण किया गया है? तो कर्नाटक में, ठीक है। और कर्नाटक का जो चित्रदुर्ग में स्थित है एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज, ठीक है, तो एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज चित्रदुर्ग में इसका सफल परीक्षण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश में भारत के नए उच्चायुक्त कौन बने हैं? दोस्तों बांग्लादेश के अंदर और भारत के नए उच्चायुक्त जो हैं ये प्रणव कुमार वर्मा बन गए हैं। कौन बन गए हैं? प्रणव कुमार वर्मा। और दोस्तों इसी क्रम में एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि भारत में, ठीक है, भारत के अंदर और बांग्लादेश के नए उच्चायुक्त कौन बने हैं? तो हम बात कर रहे हैं भारत में बांग्लादेश के नए उच्चायुक्त जो हैं ये मोहम्मद मुस्तफिजुर रहमान बने हैं। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में single use plastic Y tank योजना को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? दोस्तों single use plastic Y bank योजना, और ये योजना जो है ये हिमाचल प्रदेश के द्वारा शुरू करी गई है, ठीक है। सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने के लिए हिमाचल प्रदेश ने इस योजना को शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा शुरू करी गई? दोस्तों मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा, और ये शुरू की गई है छत्तीसगढ़ राज्य में। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। हम डिटेल की बात करें तो छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग के माध्यम से मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा शुरू करी गई। इस यात्रा की शुरुआत छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले के पाटन ब्लॉक के करसा गांव से हुई है। इस, इस यात्रा में संदेशों, शॉर्ट फिल्मों और ब्रोशरों के माध्यम से महिलाओं को कानूनों के अधिकार के बारे में जानकारी दी जाएगी। इस यात्रा में दो अधिवक्ता होंगे जो कि महिलाओं की समस्याओं को सुनकर उनको सलाह देंगे एवं महिलाओं को कानूनी अधिकार की जानकारी भी प्रदान करेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में ई एन सुधीर का निधन हो गया है, वह कौन थे? दोस्तों ई एन सुधीर, और ये प्रसिद्ध फुटबॉलर थे। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुर्कमेनिस्तान के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? दोस्तों तुर्कमेनिस्तान और इसके नए राष्ट्रपति जो हैं ये सरदार वर्दी मोहम्मदोव बने हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। हम बात कर रहे हैं तुर्कमेनिस्तान की, तो तुर्कमेनिस्तान जो है ये अपने एशिया महाद्वीप में स्थित है। इसकी राजधानी क्या है? तो अश्गाबात है। यहाँ की करेंसी क्या है? तो तुर्कमेनिस्तान मनत है। और यहाँ के राष्ट्रपति जो हैं ये सरदार वर्दी मोहम्मदोव बन गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में ग्यारहवें विश्व शहरी मंच का आयोजन कहाँ पर हुआ है? दोस्तों ग्यारहवें विश्व शहरी मंच और इसका आयोजन जो है ये पोलैंड देश में किया गया है। कहाँ पर? पोलैंड देश में।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एशियन क्रिकेट काउंसिल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो एशियन क्रिकेट काउंसिल यानी कि एसीसी, और इसके नए अध्यक्ष जो हैं ये जय शाह बने हैं। कौन बने हैं? जय शाह। डिटेल की बात करें तो बीसीसीआई के सचिव हैं जय शाह और इनको एसीसी यानी कि एशियन क्रिकेट काउंसिल का अध्यक्ष चुना गया है। जय शाह एसीसी के अब से अब तक के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष बन गए हैं और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो इन्होंने बांग्लादेश के नजमुल हसन का स्थान लिया है। हम बात कर रहे हैं एसीसी की, तो एशियन क्रिकेट काउंसिल इसका फुल फॉर्म होता है। उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना करी गई थी। हेडक्वार्टर जो है श्रीलंका के कोलंबो में है और एसीसी का आदर्श वाक्य यानी कि मोटो क्या है? Cricket for good. चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस देश के शोधकर्ताओं ने अंतरिक्ष में उपग्रह को नष्ट करने के लिए रिलेटिविस्टिक क्लाइस्ट्रॉन एम्पलीफायर नामक एक लेज़र हथियार को डेवलप कर लिया है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि चाइना देश के शोधकर्ताओं ने अंतरिक्ष में ही उपग्रह को नष्ट करने के लिए एक लेज़र हथियार डेवलप किया है। लेज़र हथियार का नाम क्या है? आर के ए, ठीक है। और इसका पूरा नाम क्या है? तो रिलेटिविस्टिक क्लाइस्ट्रॉन एम्पलीफायर, और इसको किसने डेवलप कर लिया है? तो चाइना ने। नेक्स्ट वन की बात करेंगे, हाल ही में महाराष्ट्र के विधानसभा अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया है? दोस्तों महाराष्ट्र के विधानसभा अध्यक्ष जो हैं ये बन गए हैं राहुल नार्वेकर। कौन बन गए हैं? राहुल नार्वेकर। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। हम बात करें महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई है, ठीक है। यहाँ के नए सीएम कौन बने हैं? तो एकनाथ शिंदे जो है महाराष्ट्र के न्यू सीएम बने हैं शिवसेना पार्टी के। और गवर्नर कौन है? तो भगत सिंह कोश्यारी जो हैं ये महाराष्ट्र के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन कार्यक्रम के माध्यम से पेपरलेस मोड में विधानसभा सत्र आयोजित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? दोस्तों राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन कार्यक्रम के माध्यम से पेपरलेस मोड में विधानसभा सत्र आयोजित करने वाला भारत का पहला राज्य जो है ये बन गया है नागालैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 2022 कब मनाया गया? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 2022 जो है ये 21 मार्च को मनाया गया, ठीक है। यदि हम बात करें कि अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 2022 की थीम क्या थी, तो वन और सतत उत्पादन और खपत जो है ये अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 2022 की थीम थी और ये 21 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में यायर लेपिड किस देश के चौदहवें प्रधानमंत्री बने हैं? दोस्तों यायर लेपिड, और ये चौदहवें प्रधानमंत्री बने हैं इजराइल देश के। किस देश के? इजराइल के। हम बात कर रहे हैं इजराइल की, तो ये एशिया महाद्वीप में स्थित है और इसकी जो राजधानी है वो है यरूशलेम। यहाँ की करेंसी है न्यू सेकेल। नए राष्ट्रपति यहाँ के बने हैं इसाक हरगोज और यहाँ के नए प्रधानमंत्री बने हैं उनका नाम क्या है? ए, या यायर लेपिड या फिर इसको एयर लेपिड भी पढ़ते हैं, ठीक है। और इसराइल की संसद का नाम क्या है? तो दी नेसेट जो है ये इसराइल की संसद का नाम है, ठीक है। तो संसद का नाम भी आपको याद रखना है, ये भी पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड के लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम हाल ही में किस महान भारतीय खिलाड़ी के नाम पर रखा गया? दोस्तों इंग्लैंड का एक क्रिकेट ग्राउंड है लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड, और इस क्रिकेट ग्राउंड का नाम जो है ये भारतीय खिलाड़ी सुनील गावस्कर के नाम पर रखा गया है, ठीक है। तो ये बहुत ही बड़ी उपलब्धि है भारत के लिए, तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में पांचवें वैश्विक फिल्म पर्यटन सम्मेलन 2022 का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? दोस्तों वैश्विक फिल्म पर्यटन सम्मेलन 2022 और 2022 में इसका कौन सा संस्करण था? पांचवा। और इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? मुंबई में इसका उद्घाटन किया गया। उद्घाटन इसका किसने किया है? तो मुख्तार अब्बास नकवी की ने। किसने? मुख्तार अब्बास नकवी। और मुख्तार अब्बास नकवी जो हैं ये अल्पसंख्यक मामलों के पूर्व मंत्री हैं, ठीक है। पूर्व मंत्री इसलिए क्योंकि जो अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री का प्रभार है ये स्मृति ईरानी को दे दिया गया है। किसको दे दिया गया है? स्मृति ईरानी को, ठीक है। तो ये बात भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट वन की हम बात करें, हाल ही में किस क्रिकेटर ने एक टेस्ट मैच में एक ओवर में सर्वाधिक रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया है? दोस्तों टेस्ट क्रिकेट के एक ओवर में, ठीक है, और सबसे ज़्यादा रन बनाने का जो विश्व रिकॉर्ड है ये बनाया है जसप्रीत बुमराह ने। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए हम डिटेल की बात कर लेते हैं। दोस्तों भारतीय टेस्ट क्रिकेट कप्तान हैं जसप्रीत बुमराह और इन्होंने स्टुअर्ट ब्रॉड पर 29 रन बनाकर क्रिकेट के एक ओवर में सर्वाधिक रन यानी कि 29 रन बनाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है। इनसे पहले यानी कि बुमराह से पहले ये रिकॉर्ड किसके पास में था? तो ब्रायन लारा के पास में, ठीक है। और ब्रायन लारा ने 2003-4 में टेस्ट मैच में दक्षिण अफ्रीका के स्पिनर रॉबिन पीटरसन पर 28 रन बनाकर ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था और अपने देश के क्रिकेटर जसप्रीत बुमराह ने ये रिकॉर्ड तोड़ दिया है और इन्होंने एक ओवर में टेस्ट क्रिकेट के एक ओवर में 29 रन बनाए हैं। किसकी बॉल पर बनाए हैं? तो स्टुअर्ट ब्रॉड की गेंदों पर बनाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य पहली बार विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप की मेज़बानी करेगा? तो कौन सा राज्य करेगा पहली बार? केरला करेगा। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। किस कंपनी ने भारत की पहली स्वदेश रूप से विकसित लिथियम आयन सेल, इसका नाम क्या है? एन एम सी इक्कीस सत्तर, ठीक है। तो देश की पहली स्वदेश रूप से विकसित lithium ion cell N M C इक्कीस सत्तर किस कंपनी ने पेश की है?
ओला इलेक्ट्रिक ने। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों हाल ही में ओला इलेक्ट्रिक ने भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित लिथियम आयन सेल, इसका नाम है एन एम सी इक्कीस सत्तर, इसका अनावरण किया है। और ओला इलेक्ट्रिकल की हम बात करें तो यह एक मोबिलिटी भारतीय इलेक्ट्रॉनिक दो पहिया निर्माता कंपनी है और इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। स्थापना 2017 में की गई थी। इसके संस्थापक कौन है? तो भावेश अग्रवाल जो हैं ये ओला इलेक्ट्रिक के संस्थापक हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहां पर डिजिटल इंडिया वीक 2022 का उद्घाटन किया है? दोस्तों डिजिटल इंडिया वीक 2022 और इसका उद्घाटन किया है पीएम नरेंद्र मोदी जी ने। और कहां पर इसका उद्घाटन किया गया है? तो गुजरात के गांधीनगर में इसका उद्घाटन किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश में आयोजित नौसैनिक अभ्यास रिमपैक 2022 में भारत की नौसेना ने हिस्सा लिया है? दोस्तों रिमपैक 2022 यदि हम बात करें तो ये जो नौसैनिक अभ्यास है ये अमेरिका में संपन्न हुआ है। ठीक है, और इसमें अपने देश की नौसेना ने भी हिस्सा लिया है। तो हम डिटेल को कवर कर लेते हैं। दोस्तों नौसैनिक अभ्यास है रिमपैक 2022, इसका आयोजन अमेरिका के पर्ल हार्बर में किया गया। इस अभ्यास में भारत सहित 28 देशों ने हिस्सा लिया। ठीक है, भारत ने तो हिस्सा लिया ही है, इसके सहित 28 देशों ने हिस्सा लिया। इस अभ्यास में भारतीय नौसेना के स्वदेशी युद्धपोत I N S Satpura और निगरानी विमान पी एट आई ने भी हिस्सा लिया। इस अभ्यास का उद्देश्य जो है ये मित्र देशों की नौसेनाओं के बीच में विश्वास का निर्माण करना। हम बात करें कि रिमपैक 2022 का कौन सा संस्करण था इस साल, तो 28वां संस्करण था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों विश्व जनसंख्या दिवस जो है ये हर साल मनाया जाता है 11 जुलाई को। कब? हर साल 11 जुलाई को मनाया जाता है और यह दिवस जनसंख्या नियंत्रण करने के उद्देश्य से हर साल 11 जुलाई को मनाया जाता है। ठीक है, 2022 की यदि हम थीम की बात करें, क्योंकि थीम का बड़ा रोल है, आजकल एग्जाम में थीम ही पूछी जाती हैं, तो 8 बिलियन की दुनिया, ठीक है, ये थीम रही। ये तो थीम का टाइटल रहा 8 बिलियन की दुनिया। ठीक है, थीम बहुत बड़ी है, 8 बिलियन की दुनिया, सभी के लिए एक लचीले भविष्य की ओर अवसरों का दोहन और सभी के लिए अधिकार और विकल्प सुनिश्चित करना। लेकिन आपको केवल और केवल थीम का टाइटल याद रखना है, 8 बिलियन की दुनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे Microsoft partner of the year award 2022 मिला है? दोस्तों Microsoft partner of the year award 2022 ये किसके लिए दिया गया है? तो एच सी एल टेक्नोलॉजी के लिए दिया गया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंबिका राव का निधन हो गया है, वह कौन थी? दोस्तों अंबिका राव ये फेमस एक्ट्रेस यानी कि अभिनेत्री थी। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, अभिनेत्री। और स्पेशल पूछा जाए तो ये मलयालम एक्ट्रेस थी, ठीक है, ये मलयालम एक्ट्रेस थी, याद रखना, और इनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 में भारत विश्व में कौन से स्थान पर रहा है? तो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 में अपना देश भारत जो है ये 135वें स्थान पर रहा है। कौन से? 135वें स्थान पर रहा है 146 देशों में, ठीक है, 146 देशों में भारत 135वें स्थान पर रहा है। और ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट जो है ये किसके द्वारा जारी की जाती है? तो ये विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी की जाती है। इसमें टॉप थ्री देशों की बात करें तो आइसलैंड पहले स्थान पर, फिनलैंड दूसरे स्थान पर और नॉर्वे जो है ये तीसरे स्थान पर है। अपना देश भारत जो है ये 135वें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने कहां पर सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन किया? दोस्तों सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन किया है भारतीय नौसेना ने, और इसका आयोजन कहां पर किया गया? तो राजस्थान के जोधपुर में किया गया है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अमेरिका अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने किस टेलीस्कोप की सहायता से ब्रह्मांड की सबसे गहरी और रंगीन तस्वीर ली है? तो दोस्तों ब्रह्मांड की सबसे गहरी और रंगीन तस्वीर किसने ली है? तो अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने ली है, ठीक है। अब नासा ने ये तस्वीर जो है किस टेलीस्कोप की सहायता से ली है? तो दोस्तों उस टेलीस्कोप का नाम क्या है? जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप, ठीक है, इस टेलीस्कोप की सहायता से ली है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में कहाँ की संसद ने तनुजा नेसरी को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों हाल ही में ब्रिटेन की संसद ने, किसने? ब्रिटेन की संसद ने तनुजा नेसरी को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया है। हम बात करें डिटेल की तो हाल ही में अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान की निदेशक हैं तनुजा नेसरी, ठीक है, और इनको यूके की संसद ने, कहाँ की संसद ने? तो इनको यूके या फिर ब्रिटेन की संसद के द्वारा आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इनको ये पुरस्कार जो है भारत और विदेशों में आयुर्वेद के विकास को बढ़ावा देने में उनके योगदान को मान्यता देते हुए प्रदान किया गया है, ठीक है। याद रखना, जब किसी भारतीय व्यक्ति को किसी विदेश का पुरस्कार दिया जाता है तो वो क्वेश्चन इम्पोर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के औषधि महानियंत्रक ने किसके खिलाफ देश के पहले स्वदेश रूप से विकसित मानव पेपिलोमा वायरस वैक्सीन को मंजूरी दी है?
तो देखिए दोस्तों, भारत के औषधि महानियंत्रक ने सर्वाइकल कैंसर के खिलाफ में देश के पहले स्वदेश रूप से विकसित मानव पेपिलोमा वायरस वैक्सीन को मंजूरी दी है, ठीक है। और यदि हम बात करें कि इस वैक्सीन को शॉर्ट में क्या कहा जाता है तो एचपीवी कहा जाता है, ठीक है। और यदि हम बात करें कि इस वैक्सीन को किसके द्वारा डेवलप किया गया तो दोस्तों इस वैक्सीन को डेवलप किया गया है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा। याद रखना, चूँकि ये देश की पहली स्वदेश रूप से विकसित की गई है वैक्सीन, किसके खिलाफ में? सर्वाइकल कैंसर के खिलाफ में, तो इसको आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा भारतीय क्रिकेटर एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय में सबसे तेज 150 विकेट लेने वाला भारतीय बन गया है? तो दोस्तों एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय में सबसे तेज 150 विकेट लेने वाला भारतीय खिलाड़ी जो है ये मोहम्मद शमी बन गए हैं। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई अंडर ट्वेंटी कुश्ती चैंपियनशिप में भारत ने टोटल कितने पदक जीते हैं? दोस्तों एशियाई अंडर ट्वेंटी कुश्ती चैंपियनशिप और इसमें भारत ने टोटल बाईस पदक जीते हैं। इन बाईस पदकों में से चार तो हैं गोल्ड मेडल, ठीक है, नौ हैं सिल्वर मेडल और नौ हैं ब्रॉन्ज मेडल, ठीक है। टोटल कितने मेडल हैं? तो टोटल ट्वेंटी टू मेडल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पूर्व क्रिकेट कप्तान और बल्लेबाज वेरी सिंक्लेयर का पचासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है? तो दोस्तों हाल ही में न्यूजीलैंड के, कहाँ के? न्यूजीलैंड देश के पूर्व क्रिकेट कप्तान और बल्लेबाज वेरी सिंक्लेयर का पचासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश के पूर्व पीएम की हत्या की वजह से भारत ने 9 जुलाई को राष्ट्रीय शोक घोषित कर झंडा झुका दिया है? दोस्तों जापान के पूर्व पीएम की हत्या की वजह से भारत ने 9 जुलाई को राष्ट्रीय शोक घोषित करके झंडा झुका दिया है। हम डिटेल की बात करेंगे दोस्तों, जापान के पूर्व प्रधानमंत्री का नाम क्या है? तो शिंजो आबे, ठीक है। और इनकी हत्या हो गई 8 जुलाई को सड़क किनारे चुनावी भाषण के दौरान हमलावर ने इनको गोली मार दी। हत्या कब हुई है इनकी? 8 जुलाई को इनकी हत्या हुई है, ओके। और भारतीय पीएम नरेंद्र मोदी ने जापान के पूर्व पीएम शिंजो आबे के सम्मान में 9 जुलाई को राष्ट्रीय शोक घोषित किया है। और दोस्तों जापान में सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री रहने का जो रिकॉर्ड है ये भी किसके पास में है? तो शिंजो आबे के पास में है। चलिए इसी क्रम में एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि शिंजो आबे की हत्या 8 जुलाई 2022 को हो गई है, उन्हें भारत के कौन-कौन सा सम्मान मिल चुका है या फिर कौन सा नागरिक सम्मान मिल चुका है? तो दोस्तों इनके लिए पद्म विभूषण दिया गया था, ठीक है, पद्म विभूषण दिया गया था। और इनको पद्म विभूषण जो है ये वर्ष 2021 में ही दिया गया था, याद रखना ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इनको एक नेताजी पुरस्कार भी मिल चुका है, ठीक है, इनके लिए नेताजी पुरस्कार भी मिल चुका है, तो ये भी आपको याद रखना। और इनको नेताजी पुरस्कार कब दिया गया था? अभी 2022 में ही दिया गया, ठीक है। तो पद्म विभूषण इनको 2021 में और नेताजी पुरस्कार इनको 2022 में, और दोनों में से एक क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने बैंक बोर्ड ब्यूरो यानी कि बीबीबी का नाम बदलकर क्या रखा है? बैंक बोर्ड ब्यूरो, इसको ट्रिपल बी कहा जाता है शॉर्ट में, और इसका नाम केंद्र सरकार ने बदल दिया है और एफएसआईबी इसका नाम कर दिया है। ओके, चलिए डिटेल से हम समझेंगे। तो केंद्र सरकार ने ट्रिपल बी यानी कि बैंक बोर्ड ब्यूरो का नाम बदल दिया और एफएसआईबी कर दिया, यानी कि फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो इसका नाम कर दिया है। हम बात करें कि इसकी, इसका गठन कब किया गया था? 2016 में। इसका मुख्य कार्य क्या है? तो सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों और वित्तीय संस्थानों के निदेशकों एवं चेयरमैन की नियुक्ति करना इसका प्रमुख कार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय इसका नाम बदला गया और इसका नाम जो है ये भारी उद्योग मंत्रालय रखा गया है, ठीक है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेनिस कप के फेड कप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? दोस्तों फेड कप सबसे पहले आपको याद रखना है कि ये टेनिस में दिया जाता है, ठीक है, और इसका नाम जो है विलीजेन, विलीजीन किंग कप कर दिया गया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। डिटेल की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ ने टेनिस में दिए जाने वाले फेड कप का नाम बदल दिया है और फेड कप का नाम जो है ये बिली जीन किंग कप रखा गया है। इस कप का नाम अमेरिका की महान महिला टेनिस खिलाड़ी बिली जीन किंग को सम्मान देने हेतु किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब के मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया? तो मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम कहाँ पर है ये? पंजाब में, और इसका नाम जो है ये बलबीर सिंह सीनियर के नाम पर रखा गया है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक कौन बने हैं? भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक जो हैं ये बन गए हैं जी अशोक कुमार। कौन बने हैं? जी अशोक कुमार। चूँकि ये भारत के पहले बने हैं और भारत में यदि कोई पद बनाया जाता है और उस पद पर किसी व्यक्ति को बैठाया जाता है तो वो क्वेश्चन इम्पोर्टेंट रहता है, इसलिए इसके बारे में हम डिटेल को कवर कर लेते हैं। तो पूर्व नौसेना के उप प्रमुख हैं जी अशोक कुमार और इनको सरकार के द्वारा भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक बनाया गया है, ठीक है। और जो राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक हैं इनको शॉर्ट में एनएमएससी कहा जाएगा, ठीक है। तो एनएमएससी जो है ये राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय के साथ समन्वय स्थापित करेगा। इसके साथ में एनएमएससी का मुख्य कार्य जो है ये भारतीय नौसेना, तटरक्षक बल, तटीय और समुद्री सुरक्षा में उलझी सुरक्षा एजेंसियों और तेरह तटीय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के बीच में समन्वय स्थापित करना इनका मुख्य कार्य होगा। याद रखना, जी अशोक कुमार जो हैं ये भारत के फर्स्ट एनएमएससी यानी कि भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनी है? दोस्तों इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर जो हैं ये बन गई हैं वर्तिका शुक्ला। कौन बन गई हैं? वर्तिका शुक्ला बन गई हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? दोस्तों जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक जो हैं ये डॉक्टर धृति बनर्जी बनी हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों यदि आपको वीडियो की क्वालिटी और हमारा कंटेंट और मेरे पढ़ाने का तरीका यदि पसंद आ रहा है ना, तो वीडियो को अभी के अभी लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दें। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, सेलिब्रिटी ब्रांड वैल्यूएशन रिपोर्ट 2021 के अनुसार सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी कौन बने हैं? दोस्तों सेलिब्रिटी ब्रांड वैल्यूएशन रिपोर्ट 2021 जो कि हाल ही में लॉन्च की गई है, इसके अनुसार सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी जो हैं ये विराट कोहली बने हैं। कौन बने हैं? विराट कोहली। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। हम इस रिपोर्ट के अनुसार यदि चार सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटियों की बात करें तो विराट कोहली जो हैं ये पहले स्थान पर आते हैं, ठीक है। रणवीर सिंह जो हैं ये दूसरे स्थान पर आते हैं, अक्षय कुमार जो हैं ये तीसरे स्थान पर आते हैं, आलिया भट्ट जो हैं ये चौथे स्थान पर आती हैं, ठीक है। आलिया भट्ट चौथे स्थान पर आती हैं। लेकिन यदि सबसे मूल्यवान महिला सेलिब्रिटी की बात करें तो आलिया भट्ट जो हैं महिला सेलिब्रिटी में पहले स्थान पर आती हैं, ठीक है। तो याद रखना, क्वेश्चन कैसा भी घुमा फिरा के पूछा जा सकता है, लेकिन आप क्वेश्चन को सही करके आएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व इस्पात संगठन के द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? दोस्तों हाल ही में विश्व इस्पात संगठन के द्वारा एक रिपोर्ट जारी करी गई है और इस रिपोर्ट के अनुसार विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है ये चाइना है। कौन सा देश है? चाइना है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, भारत की सबसे युवा महिला पायलट कौन बनी है? दोस्तों भारत की सबसे युवा महिला पायलट जो हैं ये आयशा अजीज़ बनी है। कौन बनी है? आयशा अजीज़। आयशा अजीज़ जो हैं ये पच्चीस साल की हैं और ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो ये जम्मी जम्मू कश्मीर से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की प्रसिद्ध लेखिका बीना पाणी मोहंती का निधन हो गया है? दोस्तों बीना पाणी मोहंती जो हैं ये किस राज्य की प्रसिद्ध लेखिका थीं? ये ओडिशा की प्रसिद्ध लेखिका थीं और हाल ही में अप्रैल 2022 में इनका निधन हो गया है पचासी वर्ष की आयु में। अप्रैल 2022 में और पचासी वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। इनको 2020 में पद्मश्री पुरस्कार मिल चुका है। 2019 में इनको उड़ीसा साहित्य अकेदमी के द्वारा सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार भी मिल चुका है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, फिल्म और टीवी अभिनेता सलीम घोष का हाल ही में निधन हो गया है। उन्होंने किस फिल्म में एक्टिंग की शुरुआत करी थी? दोस्तों सलीम घोष ये प्रसिद्ध अभिनेता थे, इनका हाल ही में निधन हुआ और इन्होंने स्वर्ग नरक से एक्टिंग की शुरुआत करी थी, ठीक है, स्वर्ग नरक मूवी से एक्टिंग की शुरुआत करी थी। चलिए डिटेल की बात करें तो इन्होंने 1978 में फिल्म स्वर्ग नरक से एक्टिंग की शुरुआत करी थी और इन्होंने श्याम बेनेगल की टीवी सीरीज़ भारत एक खोज में राम कृष्ण और टीपू सुल्तान की भी भूमिकाएं निभाई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 30 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किस जिले में किया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका उद्घाटन किया गया है आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी जिले में। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए डिटेल की हम बात कर लेते हैं। तो पीएम नरेंद्र मोदी ने 4 जुलाई 2022 को स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 30 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी जिले में किया है। अल्लूरी सीताराम राजू और उनके दोस्त कोमराव भीम पर मूवी बन चुकी है पूरी, ठीक है, बहुत ही हिट मूवी रही ट्रिपल आर, ठीक है। इस मूवी में अल्लूरी सीताराम राजू का किरदार जो है ये रामचरण ने प्ले किया है, ठीक है, रामचरण ने। और कोमराव भीम का जो किरदार है ये जूनियर एनटीआर ने निभाया, ठीक है, याद रखना दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 के अनुसार खुशहाल देशों की सूची में भारत कौन से स्थान पर है? तो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2022 में अपना देश भारत जो है ये 136वें स्थान पर है। कौन से स्थान पर? 136वें। अच्छा, यदि हम बात करें तो 146 देशों में से 146 देशों में से भारत 136वें स्थान पर है। ये जो खुशहाली सूचकांक है इसमें जीडीपी लेवल, जीवन प्रत्याशा, जीवन विकल्प चुनने की आज़ादी, उदारता और भ्रष्टाचार की धारणा जैसे कारकों पर रैंकिंग दी जाती है। इस रैंकिंग में यदि हम बात करें फिनलैंड तो ये लगातार पाँचवें साल टॉप पर है, ठीक है।
और वहीं अफगानिस्तान जो है ये सबसे नाखुश देश माना गया है, ठीक है। तो अफगानिस्तान ये सबसे अंतिम पायदान पर है, यानी कि 146वें स्थान पर है, ठीक है। फिनलैंड जो है ये टॉप पर है, फिनलैंड जो है टॉप पर है, यानी कि पहले स्थान पर है, ठीक है। दूसरे स्थान पर कौन सा देश है? तो दूसरे स्थान पर है डेनमार्क देश, तीसरे स्थान पर है आइसलैंड देश, और अपना देश भारत जो है ये 146 देशों में से 136वें स्थान पर है, ठीक है। कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाए आपको गलत करके नहीं आना है। और दोस्तों यदि आपको इसी प्रकार से डिटेल में करंट अफेयर्स पढ़ना है, करंट अफेयर्स का बहुत ही जल्दी रिवीजन करना है, आपके पास में बहुत कम समय है, तो मैं आपको बार-बार बोलता हूं कि हमारी पिछले डेढ़ वर्षों की ई बुक है करंट अफेयर्स की, ठीक है। तो इस ई बुक को आप ज़रूर बाय कर लें। इसमें जनवरी 2021 से और अब तक का आपको अपडेट करंट अफेयर्स मिलेगा। 55 से ज़्यादा वो टॉपिक जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो वो टॉपिक हमने रखे हैं। इन टॉपिक के अलावा 1400 से ज़्यादा डिटेल एमसीक्यू रखे हैं। यदि हम टोटल काउंट करेंगे क्वेश्चन को तो टोटल 5000 से ज़्यादा डिटेल एमसीक्यू, और वही क्वेश्चन हमने इस ई बुक में रखे हैं जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं, जिनके एग्जाम में आने की संभावना ज़्यादा है। और दोस्तों डिटेल में यदि आपको टॉपिक वाइज साइंस पढ़ना है, ठीक है, इसी प्रकार से हमारे पढ़ाने का तरीका यही है कि एक हम टॉपिक लेंगे, उसमें जितने भी एमसीक्यू बन सकते हैं उन एमसीक्यू को लेंगे और उन क्वेश्चन को हम इस टाइप से बनाते हैं। पहले हम क्वेश्चन लेते हैं, चाहे करंट अफेयर्स हो चाहे साइंस हो, उसके चार ऑप्शन रखते हैं, फिर उसका हम यहाँ पर नीचे आंसर लिख देते हैं, ठीक है, और उसके नीचे जितनी भी डिटेल बन सकती है, ठीक है, तो उस डिटेल को हम ऐड करते हैं। तो इस डिटेल से एग्जामिनर यदि घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछेगा तो आप क्वेश्चन को सही करके आएंगे। ये Free Education पर जो स्टूडेंट पढ़ रहे हैं उनकी ये खासियत होती है, ठीक है। तो दोनों ई बुक का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो दोनों ई बुक को आप बाय कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। रणजी ट्रॉफी 2021-22 का खिताब किसने जीता है? आप लोगों के लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, जो मैंने प्रीवियस वीडियो बनाया था खेल करंट अफेयर्स का, ठीक है, वहाँ पर मैंने खेल से रिलेटेड 50 क्वेश्चन को ऐड किया था, 50 क्वेश्चन को डिस्कस किया था। तो यदि आपने नहीं देखा है तो लिखें खेल करंट अफेयर्स या फिर sport current affairs by Free Education, सबसे पहले और सबसे बेहतरीन वीडियो आप लोगों के लिए मिल जाएगा। Thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। जो न्यू स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करें। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, या फिर अभी आपको स्क्रीन के ऊपर तीन वेरी यूज़फुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोज़ को ज़रूर देख लें। तो thank you दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।